आप कोई indoorplant रखना चाहते हैं तो snake plant से बेस्ट कोई हो ही नहीं सकता। Easy to grow, easy to maintain और एक बेस्ट एयर purifier. बिगनर्स को अगर कटिंग लगाना सीखना है तो snake plant से बेटर कोई प्लांट नहीं है, इससे आप सीख सकते हैं। ये बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट है और ऑक्सीजन का तो खजाना है। It can still do well without fertiliser. इसे बहुत लोग सेंसेवेरिया भी कहते हैं, लेकिन मैंने कहीं पढ़ा था कि ये सेंसेवेरिया की स्पीशीज़ नहीं है, ये ड्रेसिना की स्पीशीज़ है। तो एक तरह का ये ड्रेसिना ही है जो कि केनिया, जिम्बाब्वे जैसी देशों में पाया जाता है। किसी को सर्च करना है तो वो गूगल कर सकता है, लेकिन हमें स्पीशीज़ से क्या लेना देना, हमें तो प्लांट उगाने से मतलब है और उसके इतने सारे बेनिफिट है, ऑक्सीजन गिविंग है, तो फिर कहने ही क्या। ये प्लांट भी एक सेक्युलेंट टाइप ही है, इसमें पानी होता है। अभी एक गमले में, इस गमले में मैंने करीब 25 दिन तक पानी नहीं दिया, वो थोड़ा हाइट पर रखा था, लेकिन फिर भी इसका कुछ नहीं बिगड़ा। तो मेरा इसके साथ ये एक्सपीरियंस है। बाकी तो मैं 3-4 दिन में, 5 दिन में पानी दे देती हूँ। सर्दियों में इसे 7 से 10 दिन के बाद चेक करके ही पानी देते हैं। तो अगर आपको प्लांट की ज़्यादा केयर नहीं करनी, आप ज़्यादा बाहर रहते हैं, तो इससे अच्छा प्लांट तो कोई हो ही नहीं सकता जो कुछ फर्टिलाइज़र भी ना मांगे, पानी भी काफ़ी दिन में मांगे और हमें ऑक्सीजन भी भरपूर दे। आप इसे इंडोर भी रख सकते हैं, लेकिन कोई भी प्लांट कंप्लीट इंडोर नहीं होता। इसे ब्राइट लाइट तो चाहिए ही, लेकिन शेड में अच्छा चलता है। धूप में इसकी टिप ब्राउन होने लगती हैं। वैसे देखें तो इसकी लीव्स ऊपर की तरफ ही रहती हैं, लेकिन आपने अपना प्लांट अगर इंडोर रखा है और इसकी लीव्स सारी झुकी हुई हैं तो उसे पानी चाहिए, लेकिन कुछ ही लीव्स झुकी हैं तो शायद वो ब्राइट लाइट को खोज रहा है, तब आपको उसे ब्राइट लाइट देनी होगी। लेकिन मेरे प्लांट्स के साथ ऐसा नहीं है, मेरे प्लांट लाइट में ही रखे हैं। ये लीव्स इसलिए झुकी हुई हैं कि ये करीब करीब 2 साल पुरानी हो चुकी हैं, तो पुरानी लीव्स तो फिर ख़राब होंगी ही। एक प्लांट आपके पास है तो आप इससे ढेरों प्लांट बना सकते हैं। तो पहला तरीका है लीफ प्रोपगेशन। तो एक लीफ हमने काट लेनी है, इसके हम 2 टुकड़े करके भी मिट्टी में दबा सकते हैं। तो मैं तो सिंपल ही इसे दबा दूंगी, लेकिन इसके नीचे हमने या तो रूटिंग हार्मोन लगा लें। अगर आपके पास रूटिंग हार्मोन नहीं है तो आप दालचीनी का पाउडर भी लगा सकते हैं, वो भी नहीं है तो फिर वैसे भी ये प्रोपगेट हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसमें मैंने लगा लिया है, तो इस तरह बस इसको मैं हाफ इंच तक मिट्टी में ही दबा दूंगी बस सिंपली, और थोड़ा सा इस पर हम फिर पानी स्प्रे कर देंगे। मिट्टी में हमने रेत और नॉर्मल सॉइल लेनी है और कुछ भी नहीं लेना है। तो इस तरह से जो है हम इसको मिट्टी में दबा के स्प्रे कर देंगे पानी से, और पानी हम तभी देंगे जब मिट्टी सूख जाएगी, ज़्यादा इसमें पानी नहीं देना है वरना ये जो लीफ हैं वो गल जाएंगी। और ये इसका ग्रोइंग पीरियड होता है, तो इसमें आप देखेंगे एक ही महीने में जो है इसमें से नया जो पप निकल के आ जाएगा बाहर। तो इस तरह आप इससे लीफ से भी आप इसको प्रोपिगेट कर सकते हैं। इसको पानी में भी हम प्रोपिगेट कर सकते हैं लीफ को।
पानी में भी हम इसको इस तरह से प्रोपगेट कर सकते हैं। कोई भी आप ट्रांसपेरेंट, कोई भी बॉटल, कोई ग्लास ले लें और एक लीफ ले लें, थोड़ा सा नीचे से काट लें और इसको जो है निशान लगा लें आप बॉटल में, तो उतना पानी हमेशा हम रहना चाहिए इसमें। अगर सूख जाएगा तो फिर वो प्रोपगेट नहीं हो पाएगा, उसमें रूट जो है वो सूख जाएंगी। तो पानी हमेशा चेक करते रहना चाहिए। और आप इसको रख दें बस सिंपली, इसमें कुछ नहीं है, थोड़े ही दिनों में इसमें से भी रूट्स निकल आएंगी। तो पानी में मैं अब ट्राई कर रही हूँ, वैसे मैंने कभी किया नहीं है क्योंकि मेरे पास तो इतने सारे प्लांट्स ऑलरेडी अपने आप ही निकल जाते हैं और लीफ से मैंने सॉइल में प्रोपगेट किया है, तो पानी में इतना मुझे कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। ऑलरेडी बहुत सारे प्लांट अपने आप ही इसमें बन गए हैं, इनके नए नए पप्स निकल गए हैं। देखिए अभी मैंने कुछ दिन पहले ही इस प्लांट की एक यहाँ से लीफ काट के ना यहाँ पर लगा दी थी और एक महीने के अंदर इसमें से ये एक पप निकल के आ गया है। जब ये छोटा सा था बड़ा क्यूट लग रहा था, आप देखिए थोड़ा बड़ा हो गया है। तो इसका भी ये देखिए इस तरह से निकल के इसमें से ना ये साइड में येलो स्ट्रिप आएंगी, लेकिन अभी थोड़ा छोटा है तो आई नहीं है। और इसका काट के मैंने यहाँ पर एक पुरानी सी लीफ लगा दी थी, तो इसमें से भी एक नया पप निकल के एक नया प्लांट बन गया है। तो देखिए मैं इसकी आपको रूट्स निकाल कर दिखाती हूँ। एक महीना इसको करीब हो गया है। तो देखिए आप कितनी बढ़िया इसमें रूट्स बन गई हैं। तो एक लीफ से आप एक नया प्लांट बना सकते हैं और एक लीफ के कई टुकड़े करके भी आप नया प्लांट बना सकते हैं। तो जो बिगनर्स हैं उनको सीखने के लिए बहुत ही बढ़िया है कि किस तरह से कटिंग लगाई जाती है। इसकी जो है रूट बहुत जल्दी से बन जाती हैं और इसका हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट ज़्यादातर हमें मिलता है। बस ये है कि ज़्यादा पानी नहीं देना है वरना आपकी लीफ गल जाएगी। तो जब हम इसको रिपॉट करेंगे, नया प्लांट नए गमले में लगाएंगे, तो हमें मिट्टी कैसी लेनी है। देखिए रेत लिया है, वर्मी कंपोस्ट बहुत थोड़ी सी और मिट्टी। ज़्यादा इसे खाद की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसकी रूट बहुत छोटी है, तो ज़्यादा इसे खाद की ज़रूरत नहीं है। तो इसके लिए हम छोटा सा ही पॉट लेंगे, जितना छोटा प्लांट उतना ही उस हिसाब से हमने पॉट लेना है। तो मैंने छोटा सा ही पॉट लिया है। तो इस लीफ को मैं अब हटा लेती हूँ वरना ये सुंदर नहीं लगेगी। देखिए इसमें मैंने ये लगा दिया है तो कितना प्यारा लग रहा है। एक छोटा सा प्लांट हमारे पास बन गया है। और ये जो लीफ हमने अलग की है ना, इसको हम फिर से प्रोपगेट कर सकते हैं। तो इतना बढ़िया तो लीफ से प्रोपगेट हो गया सॉइल में, पानी में, और इस तरह के इसके साइड से पप्स निकलते रहते हैं, तो हम इनको निकाल के अलग-अलग भी लगा सकते हैं। तो इसको कहते हैं रूट डिवीजन मेथड। इसकी रूट्स को हम अलग-अलग करके बहुत सारे प्लांट्स बना सकते हैं। तो मुझे भरा भरा गमला पसंद है, लेकिन इसमें बिल्कुल भी स्पेस नहीं होगा, तब मैं इसको डिवाइड कर लूँगी। तो देखिए इस तरह से इसके तीन मेथड हो गए हैं डिवीजन करने के। तो मेरे पास कई तरह की वैरायटी है। एक तो ये बहुत ही शॉर्ट है, बहुत ही ड्वार्फ टाइप है, बहुत छोटे छोटे इसके पत्ते हैं। एक तो ये है तो और दूसरा ये है, थोड़ी सी इससे बड़ी है, एक फुट के करीब है और इसमें स्ट्रिप्स भी हैं येलो कलर की, तो ये भी बहुत खूबसूरत लगती हैं। तीसरा हो गया कि ये दो ढाई तीन फीट तक भी ये लंबे चले जाते हैं। देखिए इसकी जो सबसे लंबी है वो तीन फुट की हो गई है, ये इस तरह से यहाँ तक तीन फुट की ये लंबी हो गई है। तो तीसरी वैरायटी ये है और ये ग्रीन लीव्स हैं पूरी की पूरी, देखिए इस तरह से इनमें पैचेस से हैं, तो ये भी बहुत खूबसूरत लगते हैं। और एक ये इस तरह से है, ये भी लंबे वाली है लेकिन इसमें जो है साइड में येलो स्ट्रिप्स हैं और एक ये लास्ट इस तरह से, इसमें बीच बीच में धारियाँ बनी हुई हैं। तो सारी ही वैरायटी बहुत ही खूबसूरत लगती हैं ये। विंटर सीज़न में ये प्लांट डोरमेंसी में चला जाता है, स्प्रिंग के बाद इसका ग्रोइंग सीज़न होता है, तो ये बहुत अच्छे से ग्रोथ करता है। पानी इसमें हमेशा ध्यान से देना चाहिए, स्पेशली सिरामिक और प्लास्टिक के पॉट में, और मिट्टी इसकी वेल ड्रेन ही रखनी चाहिए। तो धूप में कलर इसके थोड़े से डल हो जाते हैं, तो इसे ये शेड लविंग प्लांट है, आप इसे इंडोर भी रख सकते हैं। ये बहुत ही हाई फीडर नहीं है, बस साल में एक या दो बार इसमें जो है वर्मी कंपोस्ट का पानी आप दे सकते हैं। तो अगर आपके पास कोई indoorplant नहीं है, एक्चुअली मैं भी कोई प्लांट इंडोर नहीं रखती क्योंकि इतने सारे प्लांट्स हैं तो ये ख्याल रखना पड़ता है कब किसे बाहर रखे, कितनी धूप चाहिए, तो फिर भूल जाते हैं। तो मैं सभी प्लांट्स को अपने टेरेस पर ही रखती हूँ इकट्ठा ही, तो इनकी केयर करना बहुत ही आसान रह हो जाता है। तो कई बार प्लांट थोड़ा फैला फैला सा हो जाता है, इसकी जो है ये स्टिक्स बाहर बाहर निकलती हैं, तो मैं इस तरह से इनको बांध भी देती हूँ। देखिए जो बांधे थे तो ये पहले के हैं और ये जो साइड में जो बिना बांधे हैं ये नए सब अभी निकले हैं। तो इस तरह से बहुत सारे इसके पप्स निकल गए हैं। हाँ, तो मैं कह रही थी आप कोई प्लांट इंडोर रखना चाहते हैं तो snake plant से बेस्ट कोई भी नहीं है। तो ये इजी टू ग्रो है, इजी टू मेंटेन है और एक बेस्ट एयर प्यूरीफायर है। अब ये एयर प्यूरीफायर तो है, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये बाहर के सारे एनवायरनमेंट को ही साफ़ कर देगा, लेकिन हमारे घर में भी एयर कंटेमिनेटेड होती है, जैसे कि फर्नीचर वगैरह के पेंट से या फिर कोई हम डिटर्जेंट वगैरह के से भी बहुत सारे केमिकल्स निकलते हैं, या फिर हम कोई स्प्रे वगैरह करते हैं। तो ये प्लांट हमारे घर की एयर को जो है शुद्ध करता है और साथ में खूबसूरत भी बहुत लगता है। तो आज की जानकारी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी प्लीज़ इसे ज़रूर करें। इसी तरह की गार्डनिंग से रिलेटेड वीडियोस मेरे चैनल पे आती रहती हैं। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करें और उस पर ऑल का बटन भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो मिलती हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and happy gardening and keep gardening.